सोना कितना सोना है, सोने जैसा तेरा मन। और फिर क्या कहती है दीवाने दिल की धड़कन। जी हाँ, आज सोने पे बात होगी, राजा भैया की बात होगी। अगर रानी की बात करते रहे तो आज राजा की बात होगी, सोने की बात होगी, गोल्ड की बात होगी। गोल्ड पे क्या किया जाए, गोल्ड गिर रहा है, पहले बढ़ रहा था। अगर 2020 का मेरा आपने वीडियो देखा है तो मैंने कहा था कि पांच साल का बुल रन स्टार्ट हो रहा है 2020 में। 2020 ये जुलाई की बात है, क्योंकि अप्रैल से लेके 2020 अप्रैल से लेके और जुलाई तक सोना अच्छा भागा था, चांदी अच्छी भागी थी। और तब मैंने ये बोला तो एक साल सोना चला ही नहीं, तो लोगों ने कहा अरे अरे हमने रुक जाओ, पांच साल हो जाने दो। और फिर पिछले दो सालों में तो आपने देखा है सोना कैसा भागना शुरू किया। पिछले साल में तो आपने देखा ही है कितना अच्छा सोने ने रिटर्न बनाया, गोल्ड ने रिटर्न दिया है। पिछले साल की बात है कि 50, 53, 54, 55 चल रहा था और अभी गोल्ड 82 बिक गया। बीते अप्रैल में भी हमने बात की थी कि गोल्ड बढ़ेगा और जुलाई में भी हमने कहा था गोल्ड गिरेगा। कैसे? जब अप्रैल के पहले बात की थी तो हमने कहा था गोल्ड बढ़ेगा। ये सारी बात हम करते कहां हैं, इसके लिए आपको मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। फ्री है, फ्री टेलीग्राम चैनल है जहां शेयर बाजार की कमेंट्री होती है, राजा रानी की बात होती है, उसको आपको ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आज बात होगी इस वीडियो में सोने पर। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को देखने से पहले ही लाइक कर लीजिए। नमस्कार, मैं आनंद राज त्रिपाठी और anand bhaav फैमिली में बहुत बहुत स्वागत है। बात होगी सोने की। जब वो पहली बार चौहत्तर पचहत्तर हजार गया मई में 2024 में, तो उसके पहले हमने बोला था कि वो जाएगा, और जब वो गया तो हमने कहा ये गिर जाएगा और सत्तर हजार मिलेगा, अड़सठ हजार मिलेगा, ले लेना। क्योंकि ऐसी ही बात हमने जनवरी के पहले कही थी एक वीडियो में और टेलीग्राम पे कि एक मौका देगा ये 58 जाके फिर भागेगा। वैसा ही हुआ, 58 से भागा। फिर जो मौके की बात हमने जुलाई में बोली वो 69 के लिए बोली, 69 आया है जब, अ, उस पे गवर्नमेंट का वो आया कि भाई उस टाइम, अ, ड्यूटी व्यूटी कटेगी, एक्साइज ड्यूटी कटेगी, तो उसके बाद वो सोना 69 हुआ और वहां से एक तरफा चला। तब भी हमने बोला कि जैसे ही फेड कट रेट आएगा ये 82 हो जाएगा, 82 हो गया।
और 82 हो गया तो हमने ये बोला कि यार हम गोल्ड खरीदने से रह गए तो हमारे लिए राजा भाई एक बार 70 आएँगे, 70 आएँगे। लोग सोचे अब कहाँ आएँगे, क्या आएँगे, लेकिन कुछ चीजें ही ऐसी बनती हैं। ट्रंप बाबू जीत गए, ट्रंप बाबू जीत गए तो सोने में हाहाकार मच गया, बिटकॉइन भाग खड़ा हुआ, क्रिप्टो भाग खड़ी हुई। हमारा क्रिप्टो और बिटकॉइन से एक पैसे का लेना देना नहीं है, लेकिन भाग खड़ी हुई देख रहे हैं तो हम भी बता रहे हैं। और सोना गिरने लगा, सोना गिर के आ गया 74,000, कहां से? बयासी से। अब क्या होगा? हमको तो इंतजार 70 का है, क्योंकि आप लोग यही सोच रहे हैं कि यार शेयर बाजार तो ठीक, सोना भी गिर गया, हमको अपनी लड़की बिटिया की शादी करनी है, सोने के गहने कब खरीदें? तो अब यार एक दो हजार गिर जाए, चार हजार रुपए गिर जाए और तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, शादी तो करनी है, तो बेहतरीन मौका है, क्यों ना गोल्ड खरीदा जाए। इस समय बिल्कुल खरीद सकते हैं। ज्यादा जिनकी दूर है शादी दो महीने बाद, वो आधा गोल्ड अभी खरीद लें, आधा रुक के खरीद लें, इतना कर सकते हैं। मैं क्या करूंगा, मैं गोल्ड के लिए रुक रहा हूं। गोल्ड पे मुझे 70 दिखता है, 70,000 का घर टूटा तो 68 दिखता है, लेकिन मैं बाइंग शुरू कर दूंगा 74 से, क्योंकि शैतान को तो खून पिलाना ही पड़ेगा। जब तक मैं 74 75 में खरीदूंगा नहीं तब तक गिरेगा कैसे? क्योंकि एक जाहिर सी बात है, SHARE MARKET में भी आपने सुनी होगी और हर भी हर असेट में सुनी होगी, आपके खरीदते ही चीजों के दाम गिर जाते हैं और आपके बेचते ही बढ़ जाते हैं, चाहे वो जमीन जायदाद हो, चाहे सोना चांदी हो, चाहे SHARE MARKET हो। तो क्योंकि मुझे सोने का दाम गिराना है, इसलिए मैं सोने का एक टुकड़ा, एक टुकड़ा, पहला टुकड़ा खरीदूंगा, जिससे सोना गिर पड़ेगा, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि मेरे खरीदते मुझे भी तो वो घाटा दिखाना चाहिए ना कि आपने खरीदा तो मैं गिरा। वो क्या कहता था, विक्रम से बेताल, तू बोला और मैं चला, तो उसी तरह की कहानी है ये। तो सोना मुझे 70,000 दिखता है और सोने की एक नई टेरिटरी है। जैसे मैंने उस समय एक टेरिटरी डिसाइड की थी कि 70 से 80 हो जाएगा सोना। अब जो नई टेरिटरी है, जो नई इसकी ऑर्बिट है, प्राइस ऑर्बिट है, जो नई प्राइस डिस्कवरी है गोल्ड की, वो 82 से 95 होगी। अगले साल आपको ऐसा दिखेगा कि 82 से 90 के बीच में सोना चलना शुरू होगा, लेकिन उसके पहले बहुत तड़पा देगा, उसके पहले आपको नीचे के घर दिखा देगा, क्योंकि सोना एक साल में 30-40% का रिटर्न दिया है। को एक चीज समझ लो, शेयर बाजार हो और चाहे सोना चांदी हो, अगर आपको पैसा कमाना है तो थोड़ा कम में गुजारा करना सीखो। अगर कोई शेयर 30-40% बढ़ गया तो प्रॉफिट 50% बुक कर लेना है, मैं करता हूं, और सोना चांदी बढ़ गया तो 50% बुक करता हूं।
जल्दी ही रानी पर भी वीडियो आएगा। और मैं टेलीग्राम पे बोला था कि मैं 94 में बुक कर रहा हूँ, 97 में बुक कर रहा हूँ। 97 तो गया नहीं था शायद, 94 95 ही गया था शायद, तो मैंने वहाँ बुक किया था उसको, रानी को, silverbees को। उसके बाद मैंने बोला था कि ऊपर जा रहा सारी बात है, लेकिन अनुशासन का ही शासन है। जो लोग मेरी बात बराबर सुनते आए हैं SHARE MARKET में, वो ये मेरी एक लाइन से समझ गए होंगे सारी चीज। ये मेरी अपनी खुद की लाइन है, ली मैंने बाहुबली से, लेकिन अपने स्टाइल में ढाल ली है। शेयर बाजार में अनुशासन का ही शासन है। जिसने पहले से डिसाइड कर लिया कि कितना मुनाफा बुक करके निकल जाऊँगा, अगर वो निकल गया तो वो जीत गया, और वो जरा सा भी लालच में रुक गया तो ट्रैप है। वो सारे ट्रैप हो गए जो जुलाई में रुक गए थे प्रॉफिट बुक करने से, जिन्होंने ये कहा था थोड़ा सा और बढ़ जाए बाजार, जिन्होंने कहा सोना थोड़ा सा और बढ़ जाए, जो ट्रेडिंग करते हैं सोने चांदी में, वो सब ट्रैप है। और आप एक चीज समझ लीजिए, आप सोने चांदी में ट्रैप हो गए राजा रानी में तो अच्छे खासे ट्रैप हो गए हैं। आपकी एक सीरीज का तो घाटा पक्का है, क्योंकि एमसीएक्स में खेलते हो गुरु तो तुमको तो घाटा लगेगा। फ्यूचर ऑप्शन से दूर रहो। फ्यूचर ऑप्शन वालों के लिए विशेष मेरी ये बात है कि उन्हें घाटा ही लगना है और घाटा ही होना है, फायदा हो ही नहीं सकता। लक्ष्मी स्वरूप को, जो लक्ष्मी माँ है उनके स्वरूप को तुम जुआ सट्टा की तरह खेलोगे, उनको एक तुम द्रव्य ऐसा बना के खेलोगे, वो सट्टा खेलने की चीज है लक्ष्मी माँ है। लोग सर से लगा रहे हैं, आप सट्टा खेले दे रहे हैं, तो लक्ष्मी कह रही मैं रूठी जाती हूँ, मैं जाती हूँ तेरे घर से, तुझे पैसे की कदर नहीं है। तो जिन जिन को पैसे की कदर नहीं है और जो जो लोग यहाँ पे फ्यूचर ऑप्शन सट्टे में लक्ष्मी जी को दांव पे लगा रहे हैं, सोने चांदी में दांव पे लगा रहे हैं एमसीएक्स में, INVESTING अलग चीज है, INVESTMENT अलग चीज है, स्विंग ट्रेड अलग चीज है। ये रोज के लालच में जो आप सट्टा खेलते हैं ऊपर नीचे, इसमें लक्ष्मी जाती है रूठ। ये कोनो ज्योतिषी नहीं बताएगा आपको, ये हम बता रहे हैं। लक्ष्मी माँ आपके यहाँ रहेंगी ही नहीं। धोखे से आ गई अगर लक्ष्मी किसी फ्यूचर ऑप्शन के सौदे में बढ़िया आ भी गई तो लिख के ले लीजिए स्टैंप पेपर पे, ताम्र पत्र पे, गोल्ड पत्र पे, जौन सा पत्र हो, हीरा का पत्र वैसे बनता नहीं है, गोल्ड का पत्थर तक बनता है, लिख के ले लो, तुम्हारे यहाँ से लक्ष्मी चली जाएँगी। इस महीने आ गई तो अगले महीने चली जाएँगे, अगले महीने नहीं तो उसके अगले साल तक चली जाएँगी, और जाएँगी तो कहावत है, गोबर जब उठता है तो मट्टी लेके उठता है। तो लक्ष्मी जी जब निकलती हैं घर से तो आपके घर की भी लक्ष्मी साथ में लेके निकलती हैं, वो अकेले नहीं निकलेंगे, आपका घर का भी सब बटोर लेंगी। क्यों? क्योंकि वो क्रोधित हो गई हैं, और लक्ष्मी में लक्ष्मी चिपक जाती है तो आपके घर की भी चिपक जाएगी, चली जाएगी।
तो सट्टा जुआ मत खेलो। चलो पुरानी बात पे आ जाते हैं उस पे। तो गोल्ड silver मौका देगा गिरावट में जो लोग राह तक रहे थे खरीदारी की। और निश्चित तौर पे राजा की बात हो रही है इस वीडियो में, गोल्ड की बात हो रही है, तो गोल्ड आपको एक अच्छा मुनाफा देगा, अच्छा हेज देगा। आपकी जितना भी पोर्टफोलियो साइज है, जो भी असेट साइज है, उसका एक एलोकेशन गोल्ड में होना चाहिए। दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, मैं कहता हूं इस समय पच्चीस परसेंट होना चाहिए। आजकल का जो युग चल रहा है इसमें आपकी जो टोटल वेल्थ है, जमीन जायदाद, घोड़ा, गाड़ी, घोड़ी, बैल, हाथी, जिराफ, जो भी आपने पाल रखा है, उस सब में पच्चीस परसेंट आपका गोल्ड का होना चाहिए investment, है ना, जिसमें आप पेपर गोल्ड भी ले सकते हो, फिजिकल गोल्ड भी ले सकते हो। फिजिकल गोल्ड तिजोरी में रखने के लिए नहीं होता। फिजिकल गोल्ड की बढ़िया मोटी चैन बनाइए, बढ़िया कड़ा पहनिए, बढ़िया अंगूठी पहनिए, बढ़िया चश्मा बनवाइए सोने का। सोने का उपयोग करिए। लक्ष्मी के तीन काम हैं, या तो उसका उपभोग कर लो, या उसको दान कर दो, या लक्ष्मी नाश हो जाएगी। जिनके यहां लक्ष्मी तिजोरियों में बंद होती है, जो उसका उपयोग नहीं करते, सिर्फ बटोर बटोर के उसका संचय करते हैं, वहां नाश है, लक्ष्मी नाश हो जाएगी। इसलिए उपभोग करो, क्योंकि जब तुम उपभोग करते हो तो लक्ष्मी बाहर निकलती है, वो किसी ना किसी के आय का साधन बनती है। जब तुम पैसा खर्चा करते हो तो किसी की तो वो आमदनी बनती है, तुम्हारा खर्चा किसी की आमदनी, तो लक्ष्मी रोटेट होती है। ये प्रकृति के एकदम सीधे साधे नियम है। तुम किसी को दान करते हो तब भी वो उसके लिए आमदनी होती है, उसका काम चलाती है, उसकी बेसिक जरूरत पूरा करती। दान तो उसी को करते हो। दान जब करो तो किसी को बताओ नहीं, गाना मत गाओ, फोटो मत खिंचवाओ। आजकल एक से एक मूर्ख और बेवकूफ मुझको दिखते हैं जो किसी को एक शॉल, एक पुरस्कार, कुछ भी दान कर रहे हैं तो उसकी रील बन रही है, उसकी फोटो बन रही है, सबको बता दें कि हम दान किए, दो कौड़ी का दान है। जिसकी आप फोटो रील पेपर में छपवा के दान कर रहे हैं वो दो कौड़ी का दान है, दो कौड़ी का। उसका ना आपको कोई फायदा लगना ना पुण्य मिलना एक पैसे का। दान ऐसे करो कि इस हाथ से दान करो और इस हाथ को पता ना लगे। अगर इस तरह का दान कर पाओगे तो ईश्वर को मंजूर है। और तुम ये जता के दान करोगे, तुम दानवीर कर्ण हो और तुम बताओगे कि देखो मैंने कितना बड़ा काम किया, कोई उसका मतलब नहीं है। समझ रहे हो? बहुत छोटी छोटी बात, और ये सारी बातें जीवन आनंदा वाले चैनल की हैं, बता हम यहां देते हैं, ठीक है, उस चैनल में दोबारा दोहरा देंगे। तो गोल्ड पे बात हो रही है, गोल्ड बहुत अच्छा है, सेवेंटी थाउजेंड आएगा तो मैं और खरीदारी करूंगा। अभी मैं एक टुकड़ा डाल दूंगा सेवेंटी फोर, सेवेंटी फाइव में ही सोमवार को।
मंगलवार को भी हो सकता है। और उसके बाद इसको गोल्ड को पेपर पे खरीदने के लिए, ETF में खरीदने के लिए सबसे अच्छी गोल्ड बीज है। गोल्ड बीज 66 तक गई थी, मैंने प्रॉफिट बुक किया। अब देखो ये होता है ट्रेंड, इसको समझो। गोल्ड बीज मैंने 58 में खरीदी, मुझे लगा चलेगी, वो तो मैं फिजिकल गोल्ड नहीं थोड़ा खरीद पाया था, तो 58 में मैंने खरीदी और 58 से 66 में बेच दी। क्या परसेंट का मुनाफा हो? 58 से समझ लो पांच रुपए अस्सी पैसे दस परसेंट हो गए, ठीक है। और 58 से 66 कितना हुआ? आठ रुपए हुआ, तो पांच अस्सी उधर करीब पंद्रह परसेंट का मुनाफा हो गया हमको। तो 15 परसेंट का हमने मुनाफा लिया गोल्ड बीज में। कितने दिन में? यही जुलाई अगस्त में ही खरीदे थे और 66 में बेच दिए और 62 चल रही है। तो 62 के बाद हम फिर से उसमें थोड़ा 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 थर्मामीटर लगाएंगे, 58 आ जाएगी, मजा आ जाएगा। 58 आने का मतलब है कि वहां गोल्ड 70,000 हो चुका होगा। गोल्ड में अच्छा मौका है, 85 से 82 से 95, 90 का ये रेंज ऑर्बिट बनेगी। 82 से 90 बनेगी और फिर 85 से 95 बनेगी। बहुत जल्द आपको गोल्ड लखटकिया होगा, गोल्ड भी लखटकिया होगा, जैसे चांदी हुई थी अब गोल्ड होगा। लेकिन पसीना तो छुड़ाएगा, क्योंकि 40 परसेंट जो लोग कमा के आए हैं उनको दोबारा 40 परसेंट कमाने का मौका एक साल के अंदर नहीं मिलेगा, कम से कम दो ढाई साल देना पड़ेगा तो मिलेगा मौका। वैसे अभी मेटल का बुल रन चल रहा है। 2020 में अगर हमने पांच साल की बात की थी गोल्ड की, तो अभी चार साल हुए 24, एक साल बाकी है 2025। तो गोल्ड में घाटा नहीं होगा। अच्छा, गोल्ड में मान लो तुम्हें मुनाफा ना भी हो तो भी 25 परसेंट खरीदना है अपनी टोटल वेल्थ का, तो नीचे के रेट पे मिल रहा है तो लेके रख लो, बाद में तुम्हें हेज में काम आएगा। करेंसी का अवमूल्यन होगा, डिवैल्यूएट होगी, रुपया गिरेगा, डॉलर वैसे भी हवाई जहाज बनने को तैयार है, तो फिर फायदा मिलेगा। गोल्ड का फायदा हमेशा मिलेगा, गोल्ड गोल्ड ही रहेगा, मट्टी नहीं हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो में हमने आपको सारी बात समझा दी है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, और मुझे पहली बार देख सुन रहे हो, समझ रहे हो, मजा आ रहा है, तो भैया anand bhaav चैनल का नाम है, इसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो को फिर से मैं कह रहा हूं लाइक कर सकते हैं, वीडियो शेयर भी कर सकते हो मन हो तो, ठीक है कि नहीं। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, शब्बा खैर।